नमश्कार दोस्तों, स्टार्ज अन्फोल्डेट पे आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे रोमन सैनी के बारे में, जो पेशे से एक एजुकेटर, अंट्रिप्रिनॉर, एक्स आई एस ओफिसर, डॉक्टर और मोटिवेशनल स्पीकर है। वह अन-कैडमी नामक एक ओन-लाइन अकैडमी के को-फाउंडर भी हैं, जिसके तबारा कई तरह के कंपेटिटिव एक्जाम्स के लिए फ्री ओन-लाइन स्टाडी मिटीरियल प्रतान किया जाता है। उनका जन 27 जुलाई 1991 को जैपुर के कोट पुतली कस्पे के गाउं रायकर्नकुरा में हुआ था। उन्होंने अपनी पढ़ाई All India Institute of Medical Sciences New Delhi से की। एक अत्यधिक शिक्षित परिवार में पैदा होने के नाते उन्हें बचपन से ही घर में पढ़ाई लिखाई का महौल मिल गया था। रोमन ने दस्वी तक पढ़ाई की और ज्यादा ध्यान नहीं दिया। बलकि उनका ज्यादा तर समय पता गुड़ाने, साइकल चलाने और गलियों में क्रिकेट खेलने में बीतता था। उन्होंने अपनी हाई स्कूल की पढ़ाई राजिस्थान बोर्ट से की जिसमें उन्हें 85% अंक मिले। रोमन सैनी 16 वर्ष की आयू में एम्स के Medical Entrance Examination को पास करने वाले सबसे कम उम्र के व्यक्ति हैं। इसके बाद उन्होंने एम्स हॉस्पिटल न्यू डेली में जूनियर रेजिडेंट डॉक्टर के तौर पर कार्यप भी किया। वर्ष 2011 में उन्होंने भारत के विभिन, गरीब, एवं पिछडे छेत्रों में चिकित्सा शिवरों का दौरा किया। जहां उन्हें भारत का असली चहरा दिखा क्यूंकि उन जगहाओं पर लोगों को बुन्यादी सुविधाओं के लिए भी संगर्ष करना पड़ता है। तब ही उन्होंने सिविल सर्विसेज में जाने का निर्णे लिया, ताके वेह समाज को बड़े पैमाने पर योगदान दे सके। जब रोमन एम्ज में MPBS के दूसरे वर्ष में थे, तब उनके पास गौरव मुझाल एक प्रोजेक्ट लेकर आए, जो की ऑनलाइन एजुकेशन से जुड़ा था। गौरव मुझाल रोमन सेनी के स्कूल फ्रेंड है। यही प्रोजेक्ट बाद में चलकर आनकैडवी बना, जो कंपेटिटिव एक्जाम्स विशेश रूप से UPSC की तियारी करने वाले छातरों की सहायता करता है। इस प्रोजेक्ट की बुनियाद रखने में उनके दो अन्य मित्रों हिमेश सेंग और सजन गुपता ने भी सहयोग दिया। वर्ष 2013 में 22 साल की उम्र में UPSC ए एक्जाम क्लियर करने वाले रोमन सेनी भारत में सबसे कम उम्र के उमीदवारों में से एक थे। रोमन सेनी ने सिविल सर्विसेज की तेयारी के लिए किसी भी कोचिंग इंस्टिट्यूट की सहायता नहीं ली। हाला कि उन्होंने वाजी राम के स्टडी मटीरियल और टेस्ट सीरीज की सहायता ली थी। उनका ऑप्शनल सबजेक्ट मेडिकल साइन्स था। रोमन सेनी ने 22 वर्ष की आयू में UPSC की परिक्षा में 18 रैंक प्राप्ट की थी। इसके बाद वो मसूरी स्थित लाल बहादुर शास्त्री नेशनल अकेडमी ऑफ एड्मिन्स्ट्रेशन में अपनी ट्रेनिंग के लिए चले गए। ट्रेनिंग के बाद उनकी मध्य प्रदेश के जबलपुर में असिस्टेंट कलेक्टर के तौर पर पोस्टिंग हुई। आलांकि जल्ग ही सिविल सर्विसेज में उनका इंटरस्ट खतम हो गया क्योंकि वहें शिक्षा के शेत्र में कुछ बड़ा करना चाहते थी। और उन्होंने वर्ष 2016 में असिस्टेंट कलेक्टर के पद से रेजिगनेशन दे दिया क्योंकि वहें अपनी अकैडमी को पूरा समय देना चाहते थी। रोमन सेनी की अनकैडमी की टीम में सिविल सर्वेंट्स, एजुकेटर्स, इंजीनियर्स, डॉकर्स और अन्य छेतरों के स्पेशलिस्ट शामिल हैं। अनकैडमी के यूट्यूब के चैनल के माध्यम से मेडिसिन, आईटी, सिविल सर्विसेज और और फॉरन लैंग्विजेज से संभधित स्टडी मेटीरियल को अपलोड किया जाता है। उनकी वीडियो को लाखो लोग देखते हैं। इसके अलावा उनके दस से अधिक फॉलोवर्स भी सिविल सर्विसेज की परिक्षा पास कर चुके हैं। अब बात करते हैं उनकी हॉबीज की। उन्हें गिटार बजाना, पजल सॉल्ट करना, घूमना फिरना और गाने सुनना बहुत पसंद है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज लाइक और शेयर करें। और हाँ, हमारी चैनल स्टार्स अन्फोल्डिट को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूले। रोमन सैनी से जुड़ी और अधिक जानकारी के लिए नीचे दिये गए स्टार्स अन्फोल्डिट के लिंक पर क्लिक करें। धन्यवाद।